दोस्तों नमस्कार। Ravichandran Ashwin ने कुछ अपने दिल के उद्गार व्यक्त किए हैं अपने YouTube चैनल में। उन्होंने कहा है कि जो भारतीय cricket टीम इन दिनों अभ्यास कर रही है West Indies के दौरे पर, बारबाडोस पहुंची थी, 10 दिन का कैंप लगा और जो राहुल द्रविड़ है भारतीय cricket टीम के कोच, उनका उनकी कोशिश यही थी कि ज़्यादा से ज़्यादा तैयारियां इस बार की जाएं, तैयारियों में कोई किसी तरह की कसर ना छूटे। और तमिलनाडु प्रीमियर लीग के उन्होंने कहा कि 6 से 7 मैचों में उनको उतरना था, लेकिन 4 ही मैच खेलकर वो आ, आ गए और उसके बाद वो West Indies रवाना हो गए। हालांकि उन्होंने कहा कि डब्ल्यूटीसी फाइनल की कड़वी यादें भारतीय खिलाड़ियों को साल रही हैं और ये बात समझी भी जा सकती है, खासकर अश्विन के लिए, क्योंकि अश्विन को ना तो फाइनल 11 में टीम में जगह मिल पाई और ना ही भारतीय टीम वो मुकाबला जीत पाई और भारत को ऑस्ट्रेलिया के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। अब उन्होंने पूरा शेड्यूल बताया है कि हम जो है पहले टेस्ट के लिए जो डोमिनिका रवाना होने से पहले जो है 2 दिन का एक अभ्यास मैच खेलेंगे और जब हम जेट लैग से उबरे थे और उसके बाद 10 दिन का यहाँ पर कैंप लगा हुआ था और जो हमारे Sports स्टाफ था, बैक रूम स्टाफ जो था, उसने बीच वॉलीबॉल की व्यवस्था कराई थी और हम लोगों ने वहाँ बीच वॉलीबॉल का लुत्फ उठाया और उसके बाद हम रोज़ प्रैक्टिस कर रहे हैं, नए-नए प्रयोग कर रहे हैं, अलग-अलग तरह के जो गेंदबाज हैं एक ही बल्लेबाज को अभ्यास कराते हैं, यानी एक लेफ्ट आर्म स्पिनर, एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर और इसी तरह से राइट आर्म फास्ट बॉलर और ऑफ स्पिनर के तौर पर मैं, यानी डिफरेंट डिफरेंट बॉलर एक ही बल्लेबाज को लगातार अभ्यास कराते हैं, जिससे बल्लेबाज का अच्छा अभ्यास होता है और गेंदबाजों को भी अच्छा खासा तजुर्बा मिल रहा है। तो यहाँ पर 2 टेस्ट मैच भारतीय टीम को खेलने हैं, 3 वनडे खेलने हैं, 5 टी ट्वेंटी आई मुकाबले खेलने हैं। और अब उन्होंने कहा है कि डब्ल्यूटीसी की यादें जो हैं वो फाइनल की यादें जो हैं, कड़वी यादें अब पीछे छूट चुकी हैं और पुरानी बातों को अब सोचने का कोई मतलब नहीं है। और अब यहाँ भी ये पता नहीं है कि वो फाइनल 11 में उनको जगह मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि West Indies में आमतौर पर 3 या 4 फास्ट बॉलर्स को खिलाया जाता है और स्पिनर क्या भारत दूसरा स्पिनर खिलाएगा? अगर एक ही स्पिनर खिलाते हैं तो क्या अश्विन की प्लेइंग 11 में जगह बन पाएगी? ये कुछ सवाल हैं जिसका हल हमें अगले कुछ दिनों में मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल जेट लैग से उबरने के बाद अब 4-10 दिन के कैंप में पसीना बहा रहे हैं Ravichandran Ashwin भारतीय टीम के अन्य खिलाड़ियों के साथ। आप क्या सोचते हैं, कैसा रहेगा भारतीय टीम का दौरा? क्या भारतीय टीम पिछले दौरों की तरह यहां भी क्लीन स्वीप करती हुई दिखाई देगी? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।